नमस्कार, VKBNews के सबसे खास, सबसे सटीक और महत्वपूर्ण पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। महाराष्ट्र में कोरोना संक्रमण से स्थिति गंभीर होती जा रही है। राज्य के डिप्टी सीएम अजित पवार ने कहा है कि अगर राज्य में कोविड मरीजों की संख्या बढ़ती रही तो सरकार को और प्रतिबंध लगाने पड़ सकते हैं। वहीं कोरोना की रफ्तार को देखते हुए महाराष्ट्र के कॉलेजों को खोलने को लेकर शिक्षा विभाग जल्द फैसला लेने वाला है। 3 जनवरी को यह फैसला संभव है। इसी बीच अभिनेत्री कंगना रनौत को सेशन कोर्ट से तगड़ा झटका लगा है। सेशन कोर्ट ने जावेद अख्तर की ओर से कंगना के खिलाफ अंधेरी मजिस्ट्रेट कोर्ट में दायर मुकदमे को दूसरे कोर्ट में ट्रांसफर करने से इनकार कर दिया है। उधर पुणे में एक महिला पुलिस निरीक्षक ने अपने घर में फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली। शिल्पा चौहान नामक इस महिला पुलिस निरीक्षक की मौत मामले में पुणे विश्रांतवाड़ी पुलिस छानबीन कर रही है। तो पुणे के एक 12 साल की लड़की की जमकर तारीफ हो रही है। 28 वर्षीय दरिंदे ने उसे किसी बहाने घर में बुलाया और बदतमीजी करने लगा। लड़की ने पहले खुद तो संयमित किया और फिर उस पर टूट पड़ी। प्रदेश की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
महाराष्ट्र में कोरोना संक्रमण से स्थिति गंभीर होती जा रही है। राज्य के डिप्टी सीएम अजित पवार ने जानकारी दी है कि महाराष्ट्र में 10 मंत्री और 20 से अधिक विधायक कोविड संक्रमित पाए गए हैं। अगर राज्य में कोविड मरीजों की संख्या बढ़ती रही तो सरकार को और प्रतिबंध लगाने पड़ सकते हैं। बता दें, महाराष्ट्र में शुक्रवार को कोविड 19 के आठ नए मामले आए, जो एक दिन पहले के मुकाबले करीब 50% अधिक है। वहीं गत 24 घंटे के दौरान 8 मरीजों की मौत हुई है। राज्य के स्वास्थ्य विभाग ने बताया कि नए मामलों में 4 ओमिक्रॉन से संक्रमित मरीज भी शामिल है। कल कोरोना वायरस के नए स्वरूप ओमिक्रॉन से संक्रमण के 4 मामलों की पुष्टि हुई है। इन 4 मामलों में एक एक मरीज वसई विरार, नवी मुंबई, मीरा भायंदर और पवनेल के हैं। वहीं मुंबई में कल कोरोना वायरस संक्रमण के 5,631 नए मामले सामने आए। पिछले दिन के मुकाबले संक्रमण के नए मामलों में 53% की वृद्धि दर्ज की गई है। बृहन्मुंबई महानगर पालिका के अधिकारियों ने बताया कि मुंबई में बीते 24 घंटे के दौरान महामारी से एक मरीज की मौत हुई। मुंबई में कुल संक्रमितों की संख्या बढ़कर 7,85,110 हो गई है। अब तक कुल 16,376 मरीजों की मौत हो चुकी है। वहीं राज्य में बीते 24 घंटों में 548 रोगियों के संक्रमण से ठीक होने की पुष्टि हुई है।
कोरोना की रफ्तार को देखते हुए महाराष्ट्र के कॉलेजों को लेकर शिक्षा विभाग जल्द फैसला लेने वाला है। राज्य के उच्च शिक्षा व तकनीकी मंत्री उदय सामंत ने प्रदेश के कॉलेजों के अधिकारियों के साथ मीटिंग की। इन सभी कॉलेजों को बंद करना है या फिर प्रतिबंधों को कड़ा करना है, इस विषय पर शिक्षा विभाग जल्द ही निर्णय लेगा। आगामी तीन जनवरी को शिक्षा विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों की बैठक होने की संभावना है। साथ ही इसी मीटिंग में यूनिवर्सिटीज के वाइस चांसलर द्वारा पेश की जाने वाली रिपोर्ट के बाद मंत्री उदय सामंत, मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे से चर्चा करेंगे, जिसके बाद यह फैसला लिया जाएगा कि इन कॉलेजों को कोरोना के बढ़ते खतरे की वजह से बंद किया जाना है या फिर प्रतिबंधों को और भी सख्त करना होगा। बता दें कि कोरोना का नया वेरिएंट ओमिक्रॉन मुंबई में तेजी से पैर पसार रहा है। कम्युनिटी में भी इसका प्रसार शुरू हो गया है। मुंबई में इसे लेकर सावधानी बरती जा रही है। बीएमसी के अतिरिक्त आयुक्त सुरेश काकानी ने बताया कि पहले ओमिक्रॉन प्रभावित देशों से आने वाले हर यात्री की जांच कर उनके नमूने को जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजा जा रहा था, लेकिन अब कोविड संक्रमित मुंबईकरों के भी नमूने जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए कस्तूरबा अस्पताल के नेक्स्ट जनरेशन लैब में भेजे जा रहे हैं। अभिनेत्री कंगना रनौत को सेशन कोर्ट से तगड़ा झटका लगा है। सेशन कोर्ट ने जावेद अख्तर की ओर से कंगना के खिलाफ अंधेरी मजिस्ट्रेट कोर्ट में दायर मुकदमे को दूसरे कोर्ट में ट्रांसफर करने से इनकार कर दिया है। कंगना ने मानहानि के मुकदमे को ट्रांसफर करने के लिए चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट कोर्ट के समक्ष अनुरोध किया था, लेकिन उन्हें वहां से कोई राहत नहीं मिली थी। इसके बाद उन्होंने सीएमएम कोर्ट के आदेश को सेशन कोर्ट में चुनौती दी थी। कंगना के एक इंटरव्यू में दिए गए कुछ बयानों को लेकर अख्तर ने 2020 में अंधेरी की मजिस्ट्रेट कोर्ट में मानहानि की शिकायत दायर की थी। इसके बाद कंगना ने सीएमएम के समक्ष अर्जी करके दावा किया था कि उन्हें अंधेरी मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट की कोर्ट पर भरोसा नहीं है, क्योंकि कोर्ट के जमानती अपराध में अपने समक्ष पेश न होने की स्थिति में उन्हें वारंट जारी करने की अप्रत्यक्ष धमकी दी थी। सीएमएम कोर्ट से राहत नहीं मिलने पर कंगना ने सेशन कोर्ट में एक पुनर्निरीक्षण अर्जी दाखिल की थी। इसमें कहा गया था कि सीएमएम कोर्ट यह विचार करने में नाकाम रहे कि अंधेरी की मजिस्ट्रेट कोर्ट ने अपने अधिकारों का दुरुपयोग किया, जिससे आवेदक के मामले पर असर पड़ा। पुणे में एक महिला पुलिस निरीक्षक ने अपने घर में फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली। शिल्पा चौहान नामक इस महिला पुलिस निरीक्षक की मौत मामले में पुणे विश्रांतवाड़ी पुलिस छानबीन कर रही है। जानकारी के अनुसार शिल्पा चौहान के पास सामाजिक सुरक्षा और एमओबी विभागों की दोहरी जिम्मेदारी थी। स्वभाव से शांत और मिलनसार अधिकारी के रूप में वह परिचित थी। साहसिक कार्रवाइयों से वे लगातार चर्चा में रही है।
आज सुबह वे अपने घर में फांसी के फंदे से झूलती पाई गई। बताया गया कि वह घर पर अकेली ही थी। उनका इकलौता बेटा गांव गया हुआ है। पुलिस ने घटना की जानकारी देते हुए बताया कि रोज की तरह आज सुबह भी उनका स्टाफ उन्हें रिसीव करने उनके घर पहुंचा था। काफी देर तक उन्हें मोबाइल पर संपर्क करने की कोशिश की गई, लेकिन उनका फोन रिसीव नहीं किया जा रहा था। न ही दरवाजा खटखटाने पर खुल रहा था। दरवाजा तोड़कर पुलिस टीम ने भीतर प्रवेश किया, तब वह फांसी के फंदे से लटकती पाई गई। वरिष्ठ अधिकारियों को इस घटना की सूचना दी गई। इस बारे में विश्रांतवाड़ी पुलिस में मामला दर्ज करने का काम जारी रहा। बहरहाल, एक पुलिस निरीक्षक ने खुदकुशी जैसा कदम क्यों उठाया, यह पता नहीं चल सका है। पुणे के एक 12 साल की लड़की की जमकर तारीफ हो रही है। 28 वर्षीय दरिंदे ने उसे किसी बहाने घर में बुलाया और बदतमीजी करने लगा। लड़की ने पहले खुद को संयमित किया और फिर उस पर टूट पड़ी। लात मुक्कों के प्रहार से नीचे गिरा दिया और खुद को छुड़ा लिया। फिर हड़पसर पुलिस को जानकारी दी। पुलिस ने दरिंदे को ढूंढकर गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार आरोपी का नाम प्रशांत उर्फ गोट्या प्रकाश थिट्टे है। उसके एक 16 वर्षीय साथी को भी पुलिस ने कब्जे में लिया है। पुलिस से प्राप्त जानकारी के अनुसार प्रशांत उस लड़की को बार-बार परेशान कर रहा था। अपने भेजे मैसेज अपनी सहेली को दिखाने के लिए कहता था। 28 दिसंबर को प्रशांत थिट्टे ने बहाने से उसे घर पर बुलाया और दरवाजे की कुंडी लगाकर जबरदस्ती करने लगा। तब इस लड़की ने उसका प्रतिकार किया। उसने सारी ताकत लगाकर उसे हाथों और लातों से पीटा। इससे प्रशांत बेड से नीचे गिर गया और तब लड़की दरवाजे की कुंडी खोलकर वहां से भाग निकली। उसने घर आकर अपनी मां को सारी हकीकत बताई। उसे लेकर मां जब आरोपी के घर आ रही थी तभी वह भाग गया। फिर उन्होंने हड़पसर पुलिस से संपर्क किया। इस घटना की जानकारी मिलते ही हड़पसर पुलिस ने तुरंत आरोपी की तलाश शुरू की। उसके कात्रज इलाके में होने और भागने की फिराक में होने की जानकारी मिली। पुलिस ने प्रशांत थिट्टे व 16 वर्षीय नाबालिग लड़के को कात्रज से हिरासत में लिया।
देश के लिए नए साल की शुरुआत ठीक नहीं रही है। क्यों कह रहे हैं हम ऐसा, जरा ये भी जान लीजिए। तड़के पौने तीन बजे माता वैष्णो देवी मंदिर में भगदड़ मचने से 12 लोगों की मौत हो गई। तो दूसरी तरफ आम लोगों के लिए राहत भरी खबर भी है। इंडियन ऑयल ने 1 जनवरी से कमर्शियल एलपीजी सिलेंडर के दाम में 100 रुपए की कटौती कर लोगों को बड़ा तोहफा दिया है। इसी बीच हरियाणा सरकार ने फैसला लिया है कि जिन्होंने दोनों डोज नहीं लिए हैं उनके लिए आज से सार्वजनिक स्थलों पर एंट्री बैन रहेगी। ऐसे लोग न रोडवेज बस में सफर कर पाएंगे और न ट्रेन में चढ़ पाएंगे। उधर नए साल में 7 राज्यों की विधानसभा चुनाव में 21 करोड़ वोटर 967 सीट के लिए वोटिंग करेंगे। 1000 से अधिक नए विधायक चुने जाएंगे, जो 2022 में होने वाले राष्ट्रपति चुनाव के चुनाव और राज्यसभा का शक्ति संतुलन तय करेंगे। इसके अलावा केंद्र सरकार ने हेल्थ वर्कर्स और 60 प्लस लोगों के लिए प्रिकॉशन डोज, यूं कहें तो कोरोना की तीसरी वैक्सीन डोज को लेकर गाइडलाइंस जारी कर दी है। देश की इन पांच बड़ी खबरों से विस्तार से जानें हमारे साथ।
नए साल के मौके पर माता वैष्णो देवी मंदिर में भगदड़ मचने से 12 लोगों की मौत होने की खबर है। यह हादसा तड़के दो बजकर पैंतालीस बजे मिनट पर हुआ है। मंदिर में करीब 70 से अस्सी हजार श्रद्धालु पूजा अर्चना के लिए पहुंचे थे। बताया जा रहा है कि गेट नंबर तीन पर कुछ नौजवानों में बहस हुई और फिर इनमें से किसी को धक्का दिया गया। इस विवाद के चलते भगदड़ की स्थिति पैदा हो गई। संतुलन बिगड़ने से लोग एक दूसरे पर गिरते चले गए और 12 लोग मारे गए। इस हादसे में 14 लोग जख्मी हुए हैं, जिन्हें वैष्णो देवी नारायण सुपर स्पेशलिटी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। इनमें से कई लोगों की हालत गंभीर बनी हुई है। हादसे के बाद यात्रा कुछ देर के लिए रोकी गई थी, लेकिन अब इसे फिर से शुरू कर दिया गया है। इस बीच पीएम नरेंद्र मोदी ने केंद्र सरकार की ओर से मृतकों के परिजनों को दो लाख रुपए की मदद का ऐलान किया है। इसके अलावा घायलों को भी पचास हजार की मदद का फैसला लिया है। जम्मू कश्मीर सरकार ने भी मृतकों के परिजनों को 10 लाख रुपए और घायलों को 2 लाख रुपए की मदद देने की घोषणा की है। अब वहां पर स्थिति सामान्य हो रही है और व्यवस्था बनाकर सभी श्रद्धालुओं को दर्शन की अनुमति दे दी गई है। साल 2022 की शुरुआत खुशखबरी के साथ हुई है। सार्वजनिक क्षेत्र की petroleum marketing company Indian Oil ने 1 जनवरी से कमर्शियल एलपीजी सिलेंडर के दाम में सौ रुपए की कटौती कर लोगों को बड़ा तोहफा दिया है। हालांकि घरेलू एलपीजी सिलेंडर के दाम में कोई बदलाव नहीं किया गया है। इससे पहले पिछले साल दिसंबर महीने में इंडियन ऑयल ने कमर्शियल एलपीजी सिलेंडर के दाम में इजाफा किया था। दिसंबर में 19 किलोग्राम के कमर्शियल एलपीजी सिलेंडर के भाव में सौ रुपए की वृद्धि की गई थी। बहरहाल आम लोगों के लिए राहत की बात यह है कि घरेलू एलपीजी सिलेंडर की कीमत में उस वक्त कोई भी बढ़ोतरी नहीं हुई थी और इस बार भी कीमत को स्थिर रखा गया है। कमर्शियल सिलेंडर के भाव में कमी करने से रेस्टोरेंट और होटल चलाने वाले कारोबारियों को काफी राहत मिलेगी। जानकारों का मानना है कि अगले चरण में घरेलू उपभोक्ताओं के लिए भी राहत के आसार बढ़ गए हैं। बहरहाल कमर्शियल सिलेंडर के भाव में कमी आने का असर बेचे जाने वाले उत्पादों पर पड़ सकता है। कुछ राहत की उम्मीद की जा सकती है। इंडियन ऑयल की ओर से सिलेंडर के दामों में कमी के बाद देश के बड़े शहरों पर नजर डालें तो कमर्शियल सिलेंडर के भाव में की गई सौ रुपए की कटौती के बाद दिल्ली में 19 किलोग्राम वाले कमर्शियल एलपीजी सिलेंडर की कीमत दो हज़ार एक रुपये हो गई है।
हरियाणा में ओमिक्रॉन वेरिएंट के बढ़ते केसों के बीच कोरोना की तीसरी लहर की आशंका को देखते हुए प्रदेश सरकार ने कोरोना वैक्सीनेशन को लेकर सख्ती कर दी है। इसके तहत 1 जनवरी 2022 से सार्वजनिक जगहों पर जाने के लिए वैक्सीन की दोनों डोज अनिवार्य बनाया गया है। मार्केट वगैरह जाने पर भी दोनों डोज लगी होनी चाहिए। राज्य सरकार के आदेश अनुसार जिन्होंने दोनों डोज नहीं लिया है, उनके लिए आज से सार्वजनिक स्थलों पर एंट्री बैन रहेगी। ऐसे लोग न रोडवेज बस में सफर कर पाएंगे और न ट्रेन में चढ़ पाएंगे। सभी तरह के सरकारी दफ्तरों, बैंकों, मैरिज प्लेसेस, होटल्स, रेस्टोरेंट और मॉल में ऐसे लोग प्रवेश नहीं कर सकेंगे। इन आदेशों के पालन की जिम्मेदारी संबंधित जिले के डीसी की है। डीसी की ओर से बनाई गई अलग-अलग टीमें सार्वजनिक स्थलों पर रैंडम चेकिंग करेगी। इस चेकिंग के दौरान अगर किसी सार्वजनिक जगह पर कोई ऐसा शख्स मिला जिसे कोरोना वैक्सीन की दोनों डोज नहीं लगी होगी, तो इसकी जिम्मेदारी संबंधित जगह के मालिक की होगी। उस पर नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। सरकारी आदेश अनुसार रोडवेज के बस अड्डों और रेलवे स्टेशन से यात्रा की अनुमति सिर्फ उन्हीं लोगों को मिलेगी जो कोरोना वैक्सीन की दोनों डोज लगवा चुके होंगे। इसके अलावा दोनों डोज लगी होने पर ही हरियाणा में पंपों से पेट्रोल डीजल डलवा सकेंगे। गाड़ी में सीएनजी भरवाने के लिए भी पूरी तरह वैक्सीनेट होना अनिवार्य होगा। नया साल सियासत की नई इबारत लिखने के लिए तैयार है। 2022 में सात राज्यों के विधानसभा चुनाव में 21 करोड़ वोटर नौ सौ सड़सठ सीट के लिए वोटिंग करेंगे। इन सात राज्यों में लोकसभा की 132 सीट है। 1000 से अधिक नए विधायक चुने जाएंगे, जो 2022 में होने वाले राष्ट्रपति चुनाव के चुनाव और राज्यसभा का शक्ति संतुलन तय करेंगे। यूपी, पंजाब, उत्तराखंड, मणिपुर और गोवा में चुनाव साल के शुरू में तथा गुजरात व हिमाचल के चुनाव साल के आखिरी दो माह में होंगे। आठवें राज्य केंद्र शासित जम्मू कश्मीर के चुनाव पर अभी स्थिति स्पष्ट नहीं है। वहां परिसीमन की रिपोर्ट लंबित है। भाजपा करीब 500 विधायकों के साथ सात में से छह राज्यों में सरकार में है। कांग्रेस के लिए पंजाब में सरकार बचाने की चुनौती है। आम आदमी पार्टी उसकी जमीन हड़पने के लिए भरपूर प्रयास कर रही है। आपके लिए यह साल तय करेगा कि वह राष्ट्रीय स्तर पर पांव पसारने के लिए किस हद तक तैयार है। केजरीवाल की पार्टी पंजाब में मजबूत प्रदर्शन के अलावा गोवा में खाता खोलने और गुजरात, यूपी तथा उत्तराखंड में जनाधार तलाशने की पूरी मशक्कत कर रही है। जम्मू कश्मीर पहली बार केंद्र शासित प्रदेश के रूप में सरकार बनाएगा। यहाँ भाजपा भारत के भाल पर अपना झंडा फहराने के लिए मशक्कत कर रही है। घाटी का मिजाज और जम्मू क्षेत्र की ताकत से चुनावी फैसला तय होगा। जिन राज्यों में चुनाव होंगे वहां से भाजपा के पास वर्तमान लोकसभा में लगभग 303 में से एक तिहाई सीट है। कांग्रेस उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और गोवा में सत्ता में वापसी के लिए जोर लगा रही है।
कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के मरीजों की बढ़ती संख्या और कोरोना संक्रमण दर में लगातार हो रहे इजाफे को देखते हुए सरकार ने हेल्थ वर्कर्स और 60 प्लस लोगों के लिए प्रिकॉशन डोज या कोरोना वैक्सीन की तीसरी डोज को लेकर गाइडलाइन जारी कर दी है। देश में प्रिकॉशन डोज की शुरुआत 10 जनवरी 2022 से की जानी है। गाइडलाइंस के मुताबिक प्रिकॉशन डोज कोरोना वैक्सीन की दूसरी डोज लगवाने की तारीख से 9 महीने बाद ही ली जा सकती है, जबकि संबंधित व्यक्ति प्रिकॉशन डोज के लिए एलिजिबल हो जाएगा। तो कोविन उसे टेक्स्ट मैसेज भेजकर यह सूचित करेगा कि उसे तीसरी डोज या प्रिकॉशन डोज लगनी है। हेल्थ मिनिस्ट्री ने स्पष्ट किया है कि कोमार्बिडिटी वाले 60 साल और उससे अधिक उम्र के सभी व्यक्तियों को प्रिकॉशन डोज लेने के लिए डॉक्टर से कोई सर्टिफिकेट देने, प्रस्तुत करने की जरूरत नहीं होगी। हालांकि ऐसे लोगों को प्रिकॉशनरी डोज लेने से पहले डॉक्टर से सलाह लेने को कहा गया है। गाइडलाइंस के मुताबिक प्रिकॉशन डोज या तीसरी डोज लेने के बाद इसकी जानकारी लाभार्थी के वैक्सीन सर्टिफिकेट में दिखने लगेगी। प्रिकॉशन डोज सरकारी वैक्सीन सेंटर पर मुफ्त होगा। हालांकि प्राइवेट हॉस्पिटल या वैक्सीन सेंटर पर इसके लिए पैसे देने पड़ेंगे। सरकार ने लोगों से आग्रह करते हुए कहा है कि जो पेमेंट करने में सक्षम है वो प्राइवेट अस्पताल जाकर प्रिकॉशन डोज लगवा ले।
दुनिया जहां नए साल के जश्न में डूबी है, वहीं चीन अपनी चाल से बाज नहीं आ रहा है। उसने एक ताज़ा वीडियो जारी किया है जिसमें दिख रही पहाड़ी के पीछे लिखा है, हम कभी भी एक इंच जमीन नहीं देंगे। वहीं पाकिस्तान ने अपने यहाँ टेरी मंदिर की यात्रा के लिए भारत से मनमाने तरीके से लोगों के चयन की योजना बनाई थी, जो भारत को स्वीकार नहीं था। अब भारतीय आयोजकों ने 160 तीर्थयात्रियों का चयन किया है। तो अमेरिका में व्हाइट हाउस की तरफ तमंचा लेकर जा रहे शख्स को पुलिस ने उसे दबोच लिया। पूछताछ में उसने बताया कि वह शैतानों का वध करने के लिए जा रहा था। इसी बीच चीन ने आने वाले दशक में चंद्रमा पर 3 और मिशनों को मंजूरी दे दी है, जिसमें रोवर्स और एक स्थायी बेस की शुरुआत शामिल है। यह चीन के लूनर प्लान का चौथा चरण होगा। उधर ब्राजील में जीवाश्म बन चुके डायनासोर के अंडों का घोंसला मिला है। बताया जा रहा है कि ये अंडे 6 करोड़ साल पुराने हैं। दुनिया भर की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
चीनी ड्रैगन ने अरुणाचल प्रदेश में नाम बदलने और भारतीय सांसदों को पत्र लिखने के बाद नए साल पर एक और घटिया हरकत की है। चीन ने लद्दाख की गलवान घाटी का एक वीडियो जारी किया है। इस वीडियो में चीनी सैनिक नए साल की बधाई देते हुए नजर आ रहे हैं। भारतीय सीमा के पास मौजूद ये चीनी सैनिक कह रहे हैं कि हम देश की सीमाओं की रक्षा करेंगे। इनके पीछे पहाड़ी पर लिखा है, कभी भी एक इंच जमीन नहीं देंगे। अब चीन ने एक और वीडियो जारी किया है जिसमें चीनी झंडे को तिब्बत के बर्फीले इलाके में एक ड्रोन से फहराया जा रहा है।
चीनी सैनिक नए साल की बधाई दे रहे हैं। भारत और चीन के बीच पिछले कई महीनों से लद्दाख में विवाद बना हुआ है। इसी बीच चीन ने अरुणाचल प्रदेश में पंद्रह और स्थानों के लिए चीनी अक्षरों, तिब्बती और रोमन वर्णमाला के नामों की घोषणा की है। इन्हीं नामों का इस्तेमाल अब चीन के आधिकारिक नक्शे में किया जाएगा। विशेषज्ञों के मुताबिक चीन का यह ताज़ा कदम हाल ही में भारतीय इलाके पर उसके दावे को और ज़्यादा तेज करने से जुड़ा हुआ है। भारत ने चीन के इस कदम की तीखी आलोचना की है और कहा है कि चीन ने नाम बदल देने से यह तथ्य नहीं बदल जाएगा कि अरुणाचल प्रदेश भारत का अभिन्न हिस्सा है। चीन के नक्शे में अरुणाचल प्रदेश का नाम जांगनान या दक्षिणी तिब्बत दिखाया गया है। पाकिस्तान ने अपने यहाँ टेरी मंदिर की यात्रा के लिए भारत से मनमाने तरीके से लोगों के चयन की योजना बनाई थी, जो भारत को स्वीकार नहीं था। अब भारतीय आयोजकों ने 160 तीर्थयात्रियों का चयन किया है। सूत्रों ने बताया कि पाकिस्तान ने तीर्थयात्रियों के चयन की योजना बनाई थी। वह दोनों देशों के बीच तीर्थयात्राओं के आयोजन की भावना के भी खिलाफ था। दरअसल पाकिस्तान ने भारत से कुछ चुनिंदा लोगों को ही पाकिस्तान के टेरी मंदिर आने के लिए गैर पारदर्शी तरीके से आमंत्रित करने की घोषणा बनाई थी। यह स्वीकार्य नहीं था। यह उस भावना के भी विपरीत था जिसके तहत दोनों पक्ष तीर्थ यात्रा करते हैं। सूत्रों ने कहा, अतीत की तरह ही भारत सरकार भारतीय तीर्थयात्रियों को सभी प्रकार की सहायता प्रदान करने के लिए पूरी तरह से प्रतिबद्ध है। दोनों देशों के बीच तीर्थ यात्रा को लेकर उन्नीस सौ चौहत्तर में एक खाका बना था। इसी के तहत हर साल भारत से सिख श्रद्धालु पाकिस्तान के गुरुद्वारों की यात्रा करते हैं और पाकिस्तान से भी हर साल श्रद्धालु भारत आते हैं। वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर के धार्मिक स्थलों की यात्रा पर भारत पाकिस्तान प्रोटोकॉल तंत्र के तहत भारत से बड़ी संख्या में सिख तीर्थयात्री उस देश की यात्रा करते हैं। इसी तरह पाकिस्तानी नागरिक भी भारत में धार्मिक स्थलों के लिए आते हैं। टेरी मंदिर पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा प्रांत के करक जिले में संत श्री परमहंस जी महाराज से जुड़ा हुआ है। मंदिर की स्थापना 1920 में हुई थी। अमेरिका में व्हाइट हाउस की तरफ तमंचा लेकर जा रहे शख्स को पुलिस ने उसे दबोच लिया। रिपोर्ट्स के मुताबिक 25 साल के इस शख्स का नाम कियोचुआ ब्रिलियन जियोंग है। पूछताछ में उसने बताया कि वह शैतानों का वध करने जा रहा था। उसने जांचकर्ताओं को बताया था कि उसे व्हाइट हाउस बिल्डिंग के उस जगह के बारे में पता है जहां से वो आसानी से अंदर जा सकता है। जियोंग ने जांचकर्ताओं से कहा कि यूनाइटेड स्टेट को शैतानों से आजाद कराना बेहद जरूरी है और इसलिए यह आवश्यक है कि जिन लोगों के पास शक्तियां हैं उन्हें मार दिया जाए। इन लोगों को सिर्फ वो ही मार सकता है। बताया जा रहा है कि जियोंग के पास एक हिट लिस्ट थी।
इस लिस्ट में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन, उनके मुख्य चिकित्सा सलाहकार और संक्रामक रोग विशेषज्ञ डॉक्टर एंथनी फाउची का भी नाम था। इनके अलावा इस लिस्ट में बिल क्लिंटन, ओबामा और फेसबुक के संस्थापक मार्क जुकरबर्ग का नाम भी था। जियोंग ने कहा कि व्हाइट हाउस में घुसने और हिट लिस्ट में शामिल लोगों को मारने की उसकी योजना को कोई खत्म नहीं कर सकता है। अगर उसे रिहा किया गया तो वो तुरंत वॉशिंगटन स्थित व्हाइट हाउस पहुंच जाएगा और अपनी योजना को अंजाम तक पहुंचाएगा। फिलहाल जियोंग पर आगे की कानूनी कार्रवाई की जा रही है। चीन में आने वाले दशक में चंद्रमा पर तीन और मिशनों को मंजूरी दे दी है, जिसमें रोवर्स और एक स्थायी बेस की शुरुआत शामिल है। यह चीन के लूनर प्लान का चौथा चरण होगा। इससे पहले के मिशन में चंद्रमा के अंधेरे हिस्से की फोटो लेना और चंद्रमा की चट्टान के नमूने पृथ्वी पर वापस लाना शामिल था। चीन का मानना है कि 2024 में शुरू होने वाले मिशन तेजी से जटिल होते जाएंगे, जिसके परिणाम स्वरूप चंद्रमा पर एक लूनर रिसर्च स्टेशन का मूल मॉडल तैयार किया जाएगा। यह स्टेशन रूसी अंतरिक्ष एजेंसी रोस्कोस्मोस के साथ एक संयुक्त परियोजना का हिस्सा होगा और 2030 में एक संयुक्त चालक दल के मिशन से पहले इसके शुरू होने की उम्मीद है। चीन के राष्ट्रीय अंतरिक्ष प्रशासन के अनुसार चांगई 6, 7 और 8 जैसे बिना चालक दल वाले लूनर मिशन 2020 के दशक में लॉन्च होंगे। यह कदम अंतरिक्ष खोज के क्षेत्र में चीन पर बढ़ते दबाव के बीच उठाया गया है, जिसके तहत 2021 में चीन ने अपना खुद का स्पेस स्टेशन लॉन्च किया था। चौथे चरण का पहला चंद्रमा मिशन चांग ई सात होगा, जिसके 2024 के आसपास लॉन्च होने की उम्मीद है, जब नासा इंसानों को एक बार फिर चंद्रमा पर भेजने की तैयारी कर रहा है। ब्राजील में जीवाश्म बन चुके डायनासोर के अंडों का घोंसला मिला है। बताया जा रहा है कि ये अंडे 6 करोड़ साल पुराने हैं। ये अंडे मिट्टी में दब गए और बाद में जीवाश्म बन गए। डायनासोर के इस घोंसले में पांच अंडे मिले हैं। पहले माना जाता था कि ये अंडे प्राचीन घड़ियाल के हैं, लेकिन जांच करने पर इनकी असलियत सामने आई। यह घोंसला ब्राजील के साओ पाउलो शहर के प्रेसिडेंटे प्रूडेंटे इलाके में है। रिपोर्ट के मुताबिक जीवाश्म विज्ञानी विलियम रॉबर्टो नावा की टीम ने इन अंडों का व्यापक विश्लेषण किया है। उन्होंने पाया कि अंडे घड़ियाल के अंडों से ज्यादा बड़े और मोटी खोल वाले हैं तथा चार से पाँच इंच लंबे हैं और दो से तीन इंच चौड़े हैं। वहीं प्राचीन घड़ियाल के अंडे तीन इंच से ज्यादा लंबे नहीं होते थे। डायनासोर के अंडे जमीन के अंदर सुरक्षित थे, जो अब समय के साथ बलुआ पत्थर में बदल गई है। इन अंडों को पिछले साल निकाला गया था, लेकिन हाल ही में यह पता चला है कि ये डायनासोर के अंडे हैं। इन अंडों में जीवाश्म बन चुके भ्रूण भी मौजूद हो सकते हैं। इससे पहले चीन में भ्रूण समेत डायनासोर का अंडा मिला था, जिसकी दुनिया भर में चर्चा हुई थी।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।